GoDaddy Domains और Google Domains में जो है वो क्विक कंपैरिजन मैं करने वाला हूँ, लेकिन पहले मैं बता दूँ कि जो गूगल डोमेन है वो अब इनएक्टिव हो चुका है और उसके लिए आपको जो है वो Squarespace पे जाना होगा। ये आप देख सकते हैं कि मैं GoDaddy के जो है ऑफिशियल पेज पे हूँ, लेकिन यहाँ पे जो है वो Squarespace पे जाने का एक लिंक है। तो Squarespace में और GoDaddy के बीच में जो है वो क्या डिफरेंसेस है प्राइसिंग की, वो मैं डिफरेंस आपके साथ इस वीडियो में शेयर करूँगा और साथ ही जो प्रोज एंड कॉन्स है वो भी मैं बताऊँगा। तो देखते हैं, सबसे पहले मैंने एक जो है वो एक रैंडम सा डोमेन चूज़ किया है, लाइक ये जो है वो clean my art two dot com. अब आप देख सकते हो कि यहाँ पे जो है इसकी प्राइसिंग ट्वेल्व डॉलर दिखाई दे रही है Squarespace में, और वहीं अगर मैं इसकी प्राइसिंग अगर GoDaddy में चेक करूं तो वन ईयर के लिए इसकी भी जो है वो अराउंड 11.99 डॉलर यानी कि ट्वेल्व डॉलर के आसपास दिखाई दे रही है। लेकिन अगर आप इसको मैं यहाँ पे मेरे पास फ्लेक्सिबिलिटी होती है GoDaddy में कि मैं इसे दो ईयर, तीन ईयर, फाइव ईयर या फिर टेन ईयर के लिए जो है वो एक्सटेंड कर सकता हूँ। मीन्स एक बार में ही मैं इतना परचेस कर सकता हूँ। Let us suppose कि मैं फाइव ईयर के लिए परचेस करना चाहूँगा तो इसके लिए जो है वो मुझे eighty seven point nine seven dollar देना होगा। अब इसके साथ ही जो है वो स्क्वायर डोमेन में जो है ये फैसिलिटी आपको नहीं देखने को मिलती है। यहाँ पे जो है वो सीधा आपको नेम और आपकी जो है पर्सनल डिटेल्स ये सभी डालनी होगी, एड्रेस और पेमेंट करना होगा। लेकिन GoDaddy में जो है वो आपको ये सभी ऑप्शंस दिखाई देती है, तो ये आपके लिए जो है वो एक अपर हैंड होता है। लेकिन जो GoDaddy की जो है वो एक लिमिटेशन है या फिर आप कॉन्स बोलेंगे वो है कि इसकी जो प्राइसिंग है वो काफ़ी ज़्यादा होती है। मीन्स अगर आप वन ईयर के लिए भी देखोगे तो वन ईयर के लिए जो है वो इसकी प्राइसिंग ट्वेल्व डॉलर के आसपास आ रही है, और अगर आपकी प्राइसिंग इसकी जो है वो अगर आप तीन साल के लिए या फिर पाँच साल के लिए देखोगे तो let us suppose कि फाइव ईयर्स के लिए देखते हैं तो ट्वेल्व फाइव या सिक्सटी सिक्सटी डॉलर के आसपास होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर आप प्राइसिंग देखोगे तो नाइन्टी डॉलर के आसपास जा रही है। और इंडिया में तो आपको पता ही है कि एटीन परसेंट जी एस टी लगती ही है, तो इसमें जो है वो एटीन परसेंट इसके साथ ही आपको देना पड़ेगा, तो आपको जो है वो थोड़ा महंगा पड़ जाता है GoDaddy. लेकिन अगर बात करें कंपनी की तो कंपनी जो है वो means more than twenty to thirty years company जो है वो मार्केट में रह चुकी है, तो एक जो बिल्ड ट्रस्ट है वो आपका बिल्डअप हो जाता है कंपनी के ऊपर। और इसकी जो कस्टमर सपोर्ट है वो भी बहुत अच्छी है as compare to Squarespace, जो कि मेनली जो है वो फॉरेन में डील करती है। तो इंडिया में जो है वो इसकी कस्टमर सर्विस थोड़ी सी पुअर होने की जो है वो प्रोबेबिलिटी रहती है। तो I hope कि आपको जो है वो एक क्विक कंपैरिजन मैंने आपको दे पाया, मैं दे पाया आपको इस वीडियो में, और आप किससे डोमेन परचेज करोगे वो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना।